तो जो हमारे चैनल पे लास्ट वीडियो अप्लोड हुई थी विच वस अबाउट प्रिग्नोमेट्री प्रिग्नोमेट्री इन वन वो वो काफी जादा लोगों को पसंद आई काफी लोगों को वो हेल्पफुल लगी तो उस चीज को ध्यान में रखने हुए यह भी हमें यह रियालाइज हुआ कि बहुत सारे लोगों को को कॉडिनेट जहमेट्री नाम की यूनिट में भी प्रॉब्लम आ रही होगी क्योंकि यह भी एक बहुत बढ़ी से यूनिट है इन फर क्लास 11 क्योंकि कोडिनेट जहमेट्री से बहुत कम बच्चे अवेर होते हैं विकॉस ते वीडियो का फिड़बाक हमें पसंद आएगा तो हम लोग इसमें 3D भी इंक्लूट करेंगे और उसके साथ आपका क्लास 12 का भी कोडिनेट जहमेट्री कम्प्रीट हो जाएगा बट इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ 11 पे में फोकस करेंगे क्लास 11 के सेलिबस में में फोकस करेंगे बाकी चीजें जो हम लोग पढ़ेंगे वो किसी भी एक्जाम में पूछी जा सकती है तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमें कौन कौन से चाप्टर इस पर्टिकुलर यूनिट में पढ़ना है रिव्यू ऑफ कार्टीशन सिस्टम बहुत बेसिक सा कर्टीशन सिस्टम से तो में दूं stands है मि उमिद करते हैं कि आप लोग काटीशन सिस्टम में बैसिकली आपको पता होना चाहिए यह चोंच क्या होते हैं च्छांच पार पन special क्या होता है कि सी एग प doit पॉइंट का कोडिध क्या होता है coordinate का representation क्या होता है along with that coordinate का जब आप representation करेंगे तो हर quadrant में coordinates का क्या-क्या sign होता है ठीक है तो एक बार हम लोग quickly देख लेते हैं यह हमारी क्या होती है कि X-axis mutually perpendicular X and Y-axis divide a plane into four quadrants यह आपकी होती है X-axis और यह आपकी होती है Y-axis इसने क्या किया इसने पूरे plane को चार quadrants में divide कर दिया यह होगे आपका first quadrant यह होगे आपका second quadrant यह होगे third quadrant और यह होगे आपका fourth quadrant किसी एक particular point को हम लोग represent करते हैं कैसे उसके X coordinate, Y coordinate से Y, X नहीं कर सकते हैं यहाँ पर order matter करता है depending upon कि वो particular point आपका किस quadrant में लाए कर रहा है वहाँ पर X और Y का sign होता है first quadrant में plus X भी होता है और plus Y भी होता है second quadrant में X negative होता है बट Y positive होता है third quadrant में X negative and Y negative fourth quadrant में X positive Y negative that means कि यह आपकी positive X axis है यह आपकी negative X axis है यह positive Y axis है और यह negative Y axis है तो यह होता है आपका कि आपको पता होना थे कि अगर आपको point दे दिया जाए कि the point is 3, minus 2 तो आप बता सकते हैं कि वह किस particular quadrant में लाए करेगा क्या होगा X positive है और Y negative है that means यह कहां लाए करेगा fourth quadrant में लाए करेगा तो यह basic चीज आपको पता होने चाहिए तो आप इसको भी एक वैसे तो इसको भी आप लोडाउन कर ही लीजिए क्योंकि एक idea रहना चाहिए उसके बाद अब हम जो main उस पे आते हैं यह क्योंकि basically यह चीज़ें आपको 10 में ही पता होती है बट फिर भी जब भी पढ़ना शुरू करना चाहिए तो एक 0 से ही माल लिजे कि एक p point दिया है x1, y1 और एक q point दिया हुआ है x2, y2 पी q के बीच पर distance कितना होगा पी q के बीच पर distance होगा under root x2 minus x1 का whole square मतलब difference between the abscissor of both the coordinates का square plus difference between the ordinate of both the coordinates का square this is the distance between required distance between two points उसके बार होता है area of the triangle area of the triangle में question कैसा आता है कि suppose आपको 3 coordinates दे दिया बोल दिया कि area निकालो या बोल दिया कि 3 points दिया है प्रोव दाट the points are collinear या points में कुछ unknown है और बोल दिया कि points are collinear find the value of that unknown तो वहाँ पर simple concept यूज होता है कि अगर आपका जो ट्रांगल है वो बोला गया है कि उसके 3 coordinates हैं a, b, c यह है x1, y1 यह है आपका x2, y2 यह है आपका x3, y3 तो area of the triangle is half x1, y1, 1, x2, y2, 1, x3, y3, 1 जब आप इसको evaluate करेंगे तो यह क्या आएगा x1, y2 minus y3, अच्छा इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है देखे क्या करना है आपको, x1 लिया आपने यह वाली column और यह वाली row को छोड़ दिया, उसके यह y2 into 1 minus y3 into 1 फिर बीच वाला minus होता है, minus x2, यह लिया x2, यह वाली row छोड़ दिया, yellow column छोड़ दिया, y1 minus y3, y1 minus y3, plus x3, यह plus में, यह minus में, यह वाली row yellow column छोड़ दिया, y1 minus y2, यह हो गया आपका area of the triangle, अगर आप इसको evaluate करना सीख गए हैं, simply आप यह वाला formula याद करिएगा, यह मत याद करिएगा, y because इसमें थोड़ा सा आपको confusion हो सकता है, ठीक है, तो यह हो गया आपका, शायद यह आपको visible नहीं है, मैं यहाँ पर लिख देती हूं, half, x1, y2 minus y3, minus x2, y1 minus y3, plus x3, y1 minus y2, यह हो गया आपका area of the triangle, half को मत निगलेट करिएगा, half बहुत ज़रु दिया है, अब इसी पर अगर question आए, कि you have to prove that these particular points are collinear, x1, y1, x2, y2 and x3, y3 are collinear, तो आप यह कैसे प्रूफ करेंगे, अगर points collinear है, that means कि उनसे वो एक straight line पिलाए कर रहे, अगर एक straight line पिलाए कर रहे, तो उनसे कोई triangle कभी भी बनेगा नहीं, अगर triangle नहीं बनेगा, तो अगर आप प्रूफ कर दें, कि area of triangle 0 है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि points are collinear, तो basically question collinearity पे ही आता है, कि आपको 3 points दे दिया, you have to prove the points that the points are collinear, या तो points में कुछ k, x के terms में दे दिया, and you have to find the value of that k, for which the points are collinear, तो आप simply क्या करेगा, इस चीज को 0 करेगा, जैसे ही यह 0 आएगा, आप आपका proof हो जाएगा, कि points आपके collinear है, तो अभी तक हम लोगों ने दो चीज़े देखी, distance between two points and area of the triangle, अब हम लोग आगे देखते हैं, आगे है आपका section formula, यह सारी चीज़ों से हो सकते हैं, कि आप लोग अबैर हो, नहीं हैं, तो हो जाएंगे, note down बस करते जाएगा, say is section formula, section formula क्या कहता है, कि अगर आपका एक दो points है, pq, x1 perma y1, अब q है x2 perma y2, इस पे एक point है r, जिसका coordinate है x perma y, and r point divides pq in m is to n का ratio, m is to n के ratio में r point pq line को, p और q point को join करने वाली line को divide करता है, अब यहां पर यह कैसे divide कर रहा है, internally divide कर रहा है, हो सकता है externally भी divide करें, internally अगर m is to n के ratio में divide करता है, तो what will be the coordinate of r, तो r का coordinate होगा, आपका, m, मतलब जिधार तरफ m है, उसकी opposite side वाला लेंगे, mx2 plus nx1 upon m plus n, यह हो गया, इसका x coordinate, इसी तरह से, m y2 plus n y1 upon में m plus n हो गया, इसका y coordinate, अगर इस point r में p q को जोडने वाली line को internally divide किया है, in case of external division, external division का मतलब, यह आपका p है, यह आपका q है, और यह आपका r है, मतलब, p q को extend किया है, तब उसको divide किया है, तो उस case में जो r होगा, वो होगा, mx2 minus nx1 upon में m minus n, simple, बिस minus हो जाता है, और कुछ नहीं होता है, m minus n, कहां पे, in case of external division, और यह plus है, यह हो जाएगा, in case of internal division, तो यह आगिया आपका कि points का मतलब, यह इसको बोलते हैं मैंसे section formula, अगर section formula में बोल दिया जाए कि, r is the midpoint of the line joining p q, midpoint है तो उसका क्या मतलब होगा, अगर midpoint है तो simple क्या होगा, कि उसको 1 is to 1 के ratio में divide किया होगा, तो वो हो जाएगा, आपका x1 plus x2 upon 2, x-coordinate और y1 plus y2 upon 2, इसका हो जाएगा y-coordinate, यह था आपका section formula, section formula के साथ-साथ, अब आगे यह नोड़ दाउन का लिजे, section formula काफे important है, बस इसमें एक चीज यह ध्यान रखिएगा, मानने जिए आपको p दिया है, q दिया है, r दिया है, और बोल दिया जाए, you have to find a ratio, तो जब भी आप ratio let करिएगा, तो ratio को let हमेशा करिएगा, lambda is to 1, वो lambda खुद बखुद ms to n के form में आजाएगा, else आपको दो equation बनानी पड़ेगी, काफी complicated हो जाता है, तो ratio को हमेशा, lambda is to 1 ही let करिएगा, इसको आप लोग एक box बनाके, note-down कर लेजिए, इसके बाद आता है, आपको निकालने को बोल दिया जाता है, centroid निकालने को बोल सकता है, या तो in center of a triangle निकालने को बोल सकता है, ये सारे चीज़ है, तो ऐसे तो कोई बहुत बड़ी सी चीज़ नहीं है, simple formula है, वो भी आप लोग note-down करें लीजिए, एक triangle है, एक, साथ-साथ बनाईए, जिसका coordinate है x1, y1, x2, y2, और ये है x3, y3, तो centroid of the triangle होगा, अब centroid है, तो जाहिर से बात है कि अगर आप 2D में बात करें, तो इसके भी दो coordinates होगे, तो centroid of the triangle will be, x coordinate होगा, सारे x का sum, by 3, और y coordinate होगा, y1, plus y2, plus y3, upon 3, ये होता है आपका centroid, उसके बाद आता है आपका in center of the triangle, in center क्या है, कि अगर ये a है, मतलब ये coordinate, vortex अगर a है, तो इसकी opposite side की length a, इसकी opposite side की length b, इसकी c होगे, तो ये होता है, a x1, plus b x2, plus c x3, upon, a plus b, plus c, comma, a y1, plus b, y2, plus c, y3, upon, a plus b, plus c, अब ये अगर confusion है, कि किसको इससे multiply करना है, तो जो length है आपकी, जो side की length है, उसके opposite side वाले vertex से उसको multiply करना है, ठीके, जैसे c है, तो c को इससे multiply करना है, a है, तो a को इस वाले coordinate से multiply करना है, भले ही x निकालना हो, या आपको y निकालना है, तो यह हो गया आपका centroid या in-center निकालने के लिए क्या करना है इसके बाद होता है आपका shifting shifting of the origin shifting of the origin थोड़ा सा important है इसको आपने उम्मीद करते हैं कि note down कर लिया होगा centroid और in-center shifting of the origin में क्या होगा shifting of the origin माल लेजिए कि यह आपका coordinate system था यहां पर यह x-axis थी यह y-axis थी यहां पर कोई भी एक point लाए कर रहा था पी-point ठीक है x,y अब आपका origin यह था यह origin के reference में सारे distances में शुकिये होगे अब हमने क्या किया कि origin को h-distance आगे और k-distance ऊपर shift कर दिया मतलग कुछ आपका अब नया coordinate system जो हुआ x,y इसमें किया कि हमने origin को h-distance आगे और k-distance ऊपर shift कर दिया तो यहां पर जो पी-point का नया coordinate पर पी-point का कॉडिनेट है वो नया coordinate system में क्या होगा वो पी होगा capital x,y अब यह पी डाश हो जाएगा capital x,y जहां पर capital x होगा small x minus h और capital y होगा small y minus k मतलग new coordinate system में x की value is equals to old coordinate system में x की value minus x में हमने कितना shift किया है similarly for y coordinate यह होता है आपका shifting of origin shifting of origin में question कैसे दे रहेगा कि मान लिए कि आपको इस equation दे दिया है x square plus 2 x plus 3 और बोला है कि हमने x origin को 2,3 से shift कर दिया है h की value 2 है और k की value 3 है तो आपको सिफ small x की जगा क्या रखना है capital x plus 2 और small y मतब इसकी जगा रखना है आपको capital y plus k यह हो जाए अगर capital x plus h का whole square plus 2 times capital x plus h plus 3 अब यहां से आपको h, k की value दी रहेगी आपने क्या किया पुराने coordinate system में जो भी आपका geometry which is review of Cartesian system यह तो काफी मतलब basic सथा कि आपको coordinate system से aware कर आए जाए में chapters आपकी यहां straight line से शुरू होते हैं तो चलिए पहले इसको no down कर लीजिए फिर हम लोग straight line को देखते हैं moving on towards the second chapter of coordinate geometry of class 11th syllabus which is the straight line the straight line सबसे ज्यादा important chapter because straight line यह सारे chapters में included रहेगा इन सारे chapters में कहीं न कहीं straight line का कोई न कोई concept यूज जरूर होगा तो straight line को शुरू करने से पहले जैसे कि Cartesian system को शुरू करने से पहले आपको पता होना चाहिए ता कि quadrant क्या होते है किस quadrant में कौन सा coordinate positive होता है क्या representation होता है उसी तरह से straight line को शुरू करने से पहले the very basic term जो आपको पता होना चाहिए is slope कि एक straight line का slope क्या होता है slope को सबसे पहले हम लोग represent करते है m से and slope is the tan of angle made with the positive direction of the x axis मतलग theta क्या है angle made with the angle made between या angle between the line and positive direction of x axis positive direction of x axis यहां पर जो angle बनेगा उसको बोलते हैं theta and tan of that particular angle is slope of the line that means कि अगर यह है कुछ और यहां पर यह थिर्टा angle बन रहा है तो आपसे पूछा जाए कि slope of a b slope of a b क्या होगा तान थिर्टा अब by the way आपको यह angle नहीं दिया हो यह angle नहीं दिया है और आपको बोला जाए कि यहां पे point लाए करता है x1,y1 और यहां पर दूसरा point लाए करता है x2,y2 और यहां पर थीटा आपको नहीं दिया तो मतलब y1 upon difference between the app से साथ अब जरूरी है यह नहीं है कि हो सकता है कि यह वाला point जो है आपका q point यह आप x1,y1 माल लें और ऊपर वाला x2,y2 माल लें तो similar order में ज्यान रखेगा कि अगर y2 में से y1 घटा रहें तो x में भी x2 माइनस x1 ही होगा तो slope निकालने का यह दूसरा तरीखा होता है कि अगर आपको simple line पे लाइक करने वाले दो points दे दिया जाए ठीक है तो यह हो गया slope concepts देखिए two parallel lines two parallel lines have same slope अगर दो lines parallel है तो उनका slope बराबर होता मतलब कि अगर एक line और हम यहां draw कर लें cd और यह cd जो है वह a-b के parallel है that means slope of a-b slope of cd के बराबर होगा जाहिर सी बात है कि हम लोगों ने देखा ही है यह दो parallel lines हो गई यह transversal हो गई तो दोनों अंगल बराबर हो गया इफ टू लाइन सार पर्पेंडिकुलर तब क्या होगा मतलब कि अगर यह हमारी एक a-b यह होगा आपका minus 1 यह relation काफे important है कि product of the slopes of two perpendicular lines is equal to 1 यहां तक आप clear होगा इसके बात क्या है कि अब हम लोग देखते हैं कि straight lines की equation क्या होती है इतना आप लोग क्योंकि यहां पर कोई confusion नहीं होना चाहिए क्योंकि slope हम हर जगह पर यूज करेंगे अब बारी आती है कि अभी तो simple lines देखें कि माली जिन लाइन आपकी x-axis के पैरलेल है लाइन आपकी y-axis के पैरलेल है तो क्या होगा questions दो इस पर नहीं आते हैं बट कहीं न कहीं यह concept include करके questions आते हैं directly question नहीं आएगा बट यूज जरूर होगा तो equation of line parallel to y-axis अगर कोई line y-axis के parallel है that means कि कोई line ऐसे है और यहां पर यहां पर कि इसका coordinate क्या होगा जिस coordinate पर वो x-axis पर intercept बनाएगी a,0 तो इस equation क्या हो जाएगी इसकी x is equals to a अगला है equation of line parallel to x-axis कोई line आपकी x-axis के parallel है मतलब कुछ ऐसा कह सकते हैं तो यहां पर मालेजी यह क्या intercept होगा 0,B तो इस line की equation इससे लिख लेते हैं यह a,b line की equation x is equals to a और c-d की equation क्या होगी y is equals to b मतलब उल्टा होता है कि अगर line आपकी y-axis के parallel तो आप उसको x के terms पर represent करेंगे और x-axis के parallel है तो आप उसको y के terms पर represent करेंगे उसके बाद अगला क्या है equation of x-axis अब x-axis के equation क्या होगी x-axis के भी तो कोई ना कोई equation होती होगी क्योंकि x-axis के यह equation होगी कि आपको बतर दिख़ा होगा कि x-axis पर पढ़ने वाले हर point का y coordinate 0 होगा है तो equation of x-axis is y is equals to 0 similarly equation of y-axis is x is equals to 0 तो यह कुछ basic equations हैं कि कहीं पर बोल दिया कि line is parallel to x-axis and cuts the intercept at y is equals to 4 तो equation हो जाएगी उसकी y is equals to 4 अब हम लोग आते हैं और equations देखते हैं अब straight line की बहुत तरह से equation निकाली जाते हैं और एक form से दूसरे form उसको convert कर लिया जाता है इतना आप लोग note-down करते चलिएगा यह सारे concepts आपके use होंके that's it एकदम completely इस पर question based नहीं आता है अब सबसे पहला form of straight line is slope-intercept form slope-intercept form slope-intercept form का मतलब क्या हुआ कि आपकी जो भी straight line है मैं एक general diagram मना लेती हूँ यह एक straight line है मालीजे कुछ ऐसे है यह y-axis पे कितने distance पे intercept कर रही है c-distance पे intercept कर रही है और यह इसका theta है तो जाहिर सी बात है कि a-b line को slope पता होगा might be possible कि a-b यही तक लाइन दी हूँ तो जो यहां का भी अगर यहां का भी बनलब यह a-b है तो जाहिर सी बात है सेम ही slope होगा आप extend कर लीजी slope हमिशा सेम ही बनेगा तो equation होती है आपकी y is equals to mx plus c where c is intercept on y-axis क्या है? intercept on y-axis अगर वो positive direction में काट रही है तो plus c और अगर negative पे काट रही है तो minus c intercept on y-axis अब बात आती है कि slope पे अगर आपका theta 0 से लेके 90 के बीच में है तो slope आपका positive होगा लेकिन अगर जैसे ही theta आपका 90 से जादा होगा slope आपका negative होने लगेगा क्योंकि theta जैसे ही 90 से जादा होगा वो second quadrant में लाए कर रहा होगा point अगर आपका second quadrant में लाए कर रहा है तो मतलब क्या हुआ कि second quadrant में tan कैसा होता है negative होता है तो महाँ पे slope आपका negative हो जाएगा तो आपको question में किसी भी तरे का मतलब अंगल आपको 90 रे, 180 रे, 60 रे, 70 रे आप tan of that angle निकालिए आपको slope पता होगा और intercept आपको दिया होगा नहीं दिया होता है माली जा equation दे दिया और बोला कि intercept निकालो इससे compare भी कर सकते हैं कि जो भी constant होगा वो आपका intercept होगा नहीं तो x-coordinate को 0 रखिए क्योंकि वो y-axis इंटरसेप्ट है वहां से जो भी y की value आए x को 0 रखने के बाद वो आपका intercept हो जाएगा अगला form है आपका point slope form point slope form अब आपको क्या होगा कि आपको intercept नहीं दिया होगा मतलब आपको यह c नहीं दिया होगा बट इस पे लाए करने वाला एक point दिया आपको अलग-अलग diagram हर के लिए बनाना होगा कि अब आपको line का जो है वो slope दिया हुआ है and along with slope आपको दिया हुआ है कि वो इस line पे लाए करने वाला particular point तो वहां पे equation हो जाएगी y-y1 is equals to m x- x1 ठीक यह हो जाएगी आपकी point slope form कि आपको slope दिया है along with slope आपको line पे लाए करने वाला एक particular coordinate दिया हुआ एक particular point का coordinate दिया हुआ है equation of line will be y-y1 is equals to m into x- x1 यह हो गया आपका दूसरा form इसको no down करिए फिर हम लोग तीसरा form देखते हैं which is two point form अब two point form में देगा ना ही आपको intercept देगा बस आपको क्या दिया होगा उस particular line पे लाए करने वाला कोई भी दो point का coordinate दिया होगा मतलब pull में लाके आपको सब कुछ खुद से निकाल लाए अच्छा दो point दिया है तो आप slope तो खुद-बखुद निकाल सकते हैं और अगर आपने slope दिका लिया तो point slope form आप यूज भी कर सकते हैं सब्सक्राइब की एक स्ट्रेट लाइन है जहांके दो points है a,b,a का coordinate है x1,y1 और b का coordinate है x2,y2 तो a,b की equation क्या होगी अब two point form two point form a,b की equation होगी अगर आप वहीं से derive करें a,b की equation होगी y-y1 is equals to mx-x1 अब यहां पे m तो दिया नहीं है मतलब हमें खुद से निकालना है m क्या होता है difference between the coordinates appointment distance between difference sorry difference between the coordinates is to difference between आप से साव यह हो गया आपका two point form जब आपको कोई भी एक line पे लाइक करने वाले दो points का coordinate that is x1,y1 and x2,y2 दिया हो तो वहां से आप line की equation कैसे निकालेंगे यह है आपका third point sorry third representation of straight line एक form से आप दूसरे form में easily convert कर सकते हैं और आप try करिएगा बहुत सिंपल होता है क्योंकि आज अज इन सब को evaluate करेंगे माली जए इसको evaluate किया 7 आया सब multiply किया तो जाहिर सी बदर 7x के साथ multiply होगा तो वहां से आप slope भी निकाल सकते हैं बाकि सारा constant जोगा वो क्या हो जाएगा आपका intercept हो जाएगा इसके बाद अगला form आता है आपका intercept form intercept form काफ़ important होता है इंटरसेप form में क्या होगा कि straight line x-axis और y-axis पे कहीं न कहीं intercept कर रही होगी माली जए कि x-axis पे वह a,0 पे काट रही है और y-axis पे वह 0,b पे intercept कर रही है तो equation हो जाएगी x upon x-axis पे कहां काट रही है a पे plus y upon y-axis पे कहां काट रही है b पे is equals to 1 x upon a plus y upon b is equals to 1 यह होता है आपका intercept form तो अभी तक हम लोगों ने 4 form देखा slope intercept form two point form point slope form और intercept form इसके बाद अभी 2 form और आपके बच रहे हैं एक आपका normal form है और एक आपका distance और angle के बीच पर relation होता है देख लेते हैं note down आप करते जाहिए एक form से दूसरे form में convert करना आपको आना चाहिए question वैसे basically देता है तो आप values रखते हैं तो एक form से दूसरे form में convert हो जाता है फिर हम लोग general equation को देखेंगे अब इसका कोई काम नहीं अब नया डाइग्राम बनेगा अच्छा यह intercept form बहुत यूज होता है क्योंकि intercept form equation देदिया बोल दिया कि triangle का area निकाल लिया जब triangle बन रहा था line और axis के बीच हो अगला है आपका normal form normal form में क्या होता है कि आपको क्या है आपकी straight line है length of the perpendicular to the line from the origin is P and this perpendicular OA या OC line को यह भी लेले this perpendicular is making alpha angle with the positive direction of X axis मतलब पहले तो P लिखलें P is length of the perpendicular from the origin from the origin to line ठीक और alpha क्या है angle between the perpendicular and positive direction of of x-axis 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 positive direction पर पर पंडी कुलर की बीच वे आंगल है alpha तो equation होती है x cos alpha plus y sin alpha is equals to p यह ज़्यादा important में ही आती है बट हाँ अगर इसी पे-based question आपके school में आते हैं तो फिर इसी पे-based रहेगा यहां से दूसरे form में convert करना थोड़ा साफ के लिए tough हो सकता है ठीक है इतना आप लोग note down करिये इसके बाद हम लोग का एक form और बचा है which is the equation of straight line passing through a point and making angle with the positive direction of x-axis यह हो गया normal form ना normal form के साथ एक और include होता है बट उसको आप किसी और तरीके से भी कर सकते हैं बट अगर कहीं पे कुछ ऐसा कुछ constraint लगा दिया जाता है तो आपको फिर भाई form यूज़ करना पड़ता है बट वो बहुत rare case में यूज़ होता है कि आपकी जो भी straight line है हमाली जे straight line है इस पे एक point लाए कर रहा है x1, y1 it is making an angle of theta with the positive direction of x-axis तो इसका coordinate होगी इसका जो equation होगी x-x1 upon cos theta is equals to y-y1 upon sin theta is equals to r r क्या है आपका r is the distance r is the distance between r is the distance between a point x, y on line and x1, y1 मतलब कोई भी एक point दे दिया जाएगा line पे और उसके और x1, y1 के बीच में जो भी distance है वो आपका y है तो आप यहां से equation of the line निकाल सकते हैं अगर आपको theta दिया है, point दिया है खर अगर theta दिया है तो आप slope intercept form से भी निकाल सकते हैं sorry, point slope form से भी निकाल सकते हैं बट कहीं पे ये चीज़ include कर लिया है तब आपको solve करना पड़ेगा या तो आपको बोल दिया कि आप आर निकाल दिया कि आर क्या है तो आर क्या है जो भी मतलब आर का coordinate क्या होगा आर कॉस थीटा प्लस x1 पॉमा आर स्थाइं थीटा प्लस y1 यहां से आप निकाल सकते हैं कभी ये पूछ लिया आप से इन दाट केस तो ये था आपका overall कि किसी straight line को एक particular plane में कितने तरह से represent आप कर सकते हैं ठीक है इतना होने के बाद अब हम लोग देखते हैं general equation कि अगर आपको general equation दे दिया जाए और वहां से आपको बूला जाए कि slope निकालो या कुछ भी निकालो तो आप सारी चीज़ें कैसे करेंगे तो general equation line का मतलब क्या होता है कि y की power भी 1 होगी और x की power भी 1 होगी कर्व हो जाता है तो अगर general equation है आपकी ax plus by plus c is equal to 0 तो यहां से अगर आपको बोला जाए कि you have to find the slope of a line तो इसको आप अगर आप slope intercept form में change करें तो हमें slope intercept form क्या था y is equal to mx plus c तो आप यह लिख से थे भी y is equal to minus ax minus c y is equal to minus a upon b x minus c upon b यह हो गई आपकी equation यहां से अगर आप compare करें तो slope is minus a upon b that is minus into coefficient of x upon me coefficient of y यह हो गया general equation से आप कैसे slope निकाल सकते हैं intercept पूछेगा तो intercept is minus c upon b यहां तक हो गया अब अगर आपको बोला जाए कि यह line l1 है equation of line निकालना है आपको equation of line parallel to l1 तो अगर l1 के parallel है तो बस क्या बराबर होगा उसका slope बराबर होगा तो equation of the line will be ax plus by plus c की जगा पे कोई और constant हो सकता है यह हो जाएगा अगर दो line parallel है तो x कोफिशेंट और y कोफिशेंट दोनों बराबर होगा पस जो constant वाला term है वो आपका change हो जाएगा बट अगर बोला जाए कि equation of a line perpendicular to the given line निकालना है तो वहाँ पे क्या होगा कि वहाँ पे आपका जो कोफिशेंट से वो change हो जाएगे अगर आपको बोला जाए कि equation of line perpendicular to l1 आपको निकालना है तो वह हो जाएगा bx minus ay plus जो आपका constant है c is equal to 0 क्यों change हुआ क्योंकि वहाँ पे क्या होता है perpendicular वाले case में दोनों का product आपका हो जाता है मतब पर्पेंडिकुलर वाले case में दोनों का आपका product होता है slope का वह minus 1 होता है तो पहले तो product 1 करना है 1 करना है मालीजे तो interchange करना पड़ेगा फिर minus 1 है तो एक sign minus भी लगेगा और ज़रूरी रही कि क्योंकि यह कोई भी constant हो सकता है क्योंकि यह तो intercept वैसे भी दिखाएगा तो अगर लाइन एक गिवन लाइन उसके parallel किसी लाइन की question निकालनी है या दो लाइन दिए पता करना है parallel है कि नहीं तो यूविल compare only coefficient of x with coefficient of y यह आप यह कर लेजिए कि slope निकाल लीजिए रहनों का देख लीजिए कि slope बरावर है तो पार्लेल है और अगर slopes का product minus 1 है तो जोनों लाइन जो कैसी है वो पर्पेंडिकुलर है तो यह हो गया कि अगर आपको एक equation of line दिया हुआ है तो आप slope निकाल सकते है या उस particular given line के parallel कोई भी line निकाल सकते है या उस particular line के perpendicular आप कोई भी line निकाल सकते हैं अब आता है कि आपको distance निकालना है distance of a point from a line एक चीज़ और miss हो गई है आपकी वह भी हम देख लेंगे कुछ miss नहीं होगा आपका अगला है आपका distance distance of a point from a line मतलब कि एक line है आपकी ax plus by plus c is equal to 0 इस line से एक p point x1,y1 का क्या distance होगा अच्छा यहां पर कैसा distance है कलता है perpendicular distance of a point from a line यह क्या होगा आपका distance between two points sorry distance between a point and a line इसके बाद आपका आता है कि दो parallel lines के बीच में आपका क्या distance होगा इतना अगर आप तो कुछ और चीजी भी आजाएंगी बट अगर आप 2D पर देंगे तो दो पॉइंट के बीच पर distance रिकालना यह एक form of line से दूसरे form of line में convert करना जो कि हम लोगों ने सारी equations देख ली है कैसे कहां से क्या आता है तो convert करना थोड़ा से simple है आपके लिए आपको होता है आपका यह जो distance है mod of c2-c1 अपन में अंडरूट a square plus b square अब क्या हो गया मान लिजे कि आपको equation दिया जाए 2x plus 3y plus 7 equal to 0 और यह दिया जाए 4x plus 9y plus 10 equal to 0 अब क्या आपको लगता है कि यह दोनों लाइन parallel है तो जी हां parallel है दो माना की slope coefficients आपके बराबर नहीं बट slope आपका बराबर है coefficients बराबर भी हो सकते है coefficients proportional भी हो सकते हैं मतलब अगर हम इसमें से 2 common निकाल ले तो क्या बचेगा 2x plus 3y plus 5 equal to 0 हो गया coefficient बराबर आप 2 को आप उधर ले चलिए तो बस यह बताने का मक्सर यह था कि coefficients might be possible coefficients equal हो या coefficients आपके proportional भी हो सकते हैं तो यहां पर जो 7 है C2 आपकर 10 न लेकि आप C2 5 लेंगे मतलब it's your responsibility कि आप coefficients को बराबर करिए क्योंकि अगर बराबर coefficients नहीं हुए तो आप A और B क्या लेंगे उपर वाले लेंगे कि नीचे वाले लेंगे लेकिन जब coefficients बराबर हो जाएंगे तो आप किसी का भी A भी ले सकते हैं और आपका C1 C2 भी सेम आ जाएगा तो यह लास्ट था आपका distance between two parallel lines एक चीज जो आपके miss हो गई वो यह है कि अगर आपको दो लाइन दिया जा और बोला जाए उन दोनों के बीच में क्या आंगल बन रहा है यह भी तो पूछा जा सकता है कि दो लाइन के बीच में क्या आंगल बन रहा है तो माड लोगा इजिए यह यह उन प्लस दोनों के की स्लोप का प्रोडक। यह होता है बिक elder बिरिपीन टू लाइंच यह है। But सबसे स्प्रीजें थो थाम इंपॉर्टेंस मोद सबसे TA, जो कि सिंक्पली Pharm morally जब आपको थोड़ा सा common लेके ध्यान रखना है यहां पर यह जुद्धा यहां पर mcd जो है it should not be equal to 1 minus 1 कुछ ऐसा कह सकते हैं कि अगर mcd minus 1 के बराबर हो गया mcd नहीं mab into mcd minus 1 के बराबर हो गया इसका मतलब यहां से क्या एगा तो जाहिर सी बात है कि अगर दोनों लाइं के बीच पे 90 अंगल है तो दोनों के slope कितना होगा minus 1 तो उसके लिए आपको यह निकालने की जरूरत ही नहीं है तो आप simply रेखेंगे कि अगर product of the slopes minus 1 के बराबर है तो आप simply लिख सकते हैं ना कि lines are perpendicular यह दिखाने की जरूरत नहीं है कि यहाँ minus 1 रखा denominator zero हो गया यह not defined हो गया that means theta is equal to 90 degree है so this was all about जो सबसे बड़ा chapter था आपका coordinate geometry में the straight line तो यहां तक आप जल्दी से no down करिये हम लोग आप क्या देखेंगे अब हम लोग देखेंगे तो कार्टिशन सिस्टम के review के बाद स्ट्रेट लाइन देखने के बाद अब हम लोग कोडिनेर जिमेट्री में ऐसा नहीं है कि हमेशा सारे formula है मतलब हर तरह के circle दो circle एक ही तरह हर condition पे अलग-अलग लेकिन हमारा funda क्या है कि आपको सिर्फ और सिर्फ एक equation याद होनी चाहिए और उससे आप सर्कल के सारे question कर सकते हैं but required क्या है requirement क्या है कि आपको थोड़े से basic concepts बता होना चाहिए of straight line या जो भी आप 9, 10, 8 में पढ़ते चले आ रहे हैं वो सारी चीज़े तो circle का जो सबसे most important equation है कि एक circle है सही बना है उसका center है मा लिजे h, k और उसका radius है r ठीक equation of circle क्या होगी equation of circle होती है x minus h का whole square plus y minus k whole square equal to r square simple इस equation से सारा काम हो जाना है आपका अगर आप cases देखना शुरू करें आपको cases क्या मिलेगा कि पहला center is at origin कोई दिक्कत नहीं है center origin है ठीक है h, k को 0 रख दीजे x square plus y square क्या हो जाएगा आपका r square साथ साथ आप डाइग्राम बनाते से लिए कि center is at origin मतलब कुछ ऐसा होगा आपका circle ऐसा होना चाहिए दूसरा बोल दिया कि circle touches x axis कोई दिक्कत नहीं है circle अगर आपका x axis को touch कर रहा है यह coordinate क्या होगा इसका h, k होगा यह कितना हो जाएगा यह distance के होगा बस आर की जगह पे आपको क्या रखना है बहुत सिंपल हो जाता है circle touches y axis circle touches both axis तो आपको कुछ नहीं अगर आप इसको उठाके आप वो quadrants वाले system मतलब प्लेन में बना ले रहे हैं तो वो चीजें आपको खुद बखुद दिखने लगेगी circle passes through the origin circle अगर origin से पास कर रहा है तो एक बर एक आपको की दीच में 0 रख दीचेया एक सो य में जब 0 रख देंगे तो आर इस square is equal to h square plus k square आजाएगा यहां पे इसको रख दीजिएगा आर की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी circle दोनों axis को टच कर रहा है circle एक axis को टच कर रहा है circle origin से पास कर रहा है circle origin से पास करते हुगे दोनों axis पर intercept काट रहा है कोई दिखकर नहीं बट जो सबसे important equation है मतलब सबसे जिससे सारा question हो जाना है आपका वो यहीं है equation of the circle जहां सेंटर और रेडियस के बीच में मतलब सेंटर और रेडियस दोनों चीज़ें आपको दी रहती है तो यहां से आप किसी भी तरह का कोई भी question circle से related कर ले सकते हैं बट आपको straight line और basics of mathematics यह आपको आना चाहिए ठीक है इसके बार आता है कि यह तो आपकी होगी standard equation standard equation के बाद general equation आती है general equation भी अगर आप लोग नहीं याद करेंगे तो चल जाएगा general equation में क्या करेगा कुछ नहीं करता है इसको expand कर देता और expand करके कुछ नए terms को introduce कर देगा नए terms as in general equation लिख देगा ax square यह x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus 3 is equals to 0 यह आ गई आपकी general equation आप इसमें से बोलेगा कि अगर आपको general equation दे दिया जाए तो बोला गया कि आप इसका center निकालिए तरीका नंबर वन कि आप center हमसे तरीका नंबर 2 कि आप formula याद कर लिजे कि अगर आपको इस तरह की equation देती है तो center रही नहीं निकलेगा center क्या निकलेगा कैसे निकलेगा और क्या निकला में बहुत बढ़ा difference होता है कैसे निकलेगा अगर आपको आता है तो आप क्या तक तो पहुच जाएंगे लेकिन अगर आपको क्या निकलेगा पता है तो आप कैसे निकलेगा कि चक्कर में नहीं पड़ेंगे यहां पे आप method of completing the square आपने पढ़ा होगा method of completing the square से अगर हम लोग इस general equation को standard equation में convert कर लें तो standard equation से compare करके आप center of the circle along with the radius of the circle निकाल सकते हैं तो अगर हम लोग यहां पर देखें तो यह x square है और यह 2gx है मतलब कुछ x plus g के whole square में जाएगा तो अगर हम इसको यह लिख दें x plus g का whole square तो यहां से क्या आएगा x square plus g square plus 2gx but 1g square नहीं है तो हम यहां से g square क्या करेंगे घटा देंगे कि extra आ रहा है हम घटा के balance कर दिया हमने अब y देखेंगे तो यह इसको लिख सकते है y plus f का whole square यहां से एगर y square plus f square plus 2fy तो यहां से भी f square extra आ रहा है तो यहां से भी f square घटा देंगे plus c आएगा c तो खर है ही अब यहां से अगर आप देखें इसको तो x plus g का whole square plus y plus f का whole square equal to g square plus f square minus c कुछ ही आया तो अगर इसको आप यह जो आपकी standard equation थी यह जो आपकी general equation थी इसको आपने किस form में convert कर लिए standard equation में तो यहां से जब आप इसको compare करेंगे तो center के आएगा center आएगा आपका minus g, minus है जिसको आप क्या लिख सकते हैं अगर आपको याद करना है तो आप लिख सकते हैं minus half times coefficient of x minus 1 upon 2 times coefficient of x, minus 1 upon 2 coefficient of y आप चाहिए तो आप इसको याद कर लिजे बट मुझे लगता है कि याद करने के लिए भी बहुत चीज़ें मिलेगी जो आपको याद ही करने पड़ेंगी तो इसलिए यहां से यहां आना easy है जादा कि आप बस यह याद करिए इसके अगर आप radius देखें तो radius के आएगा under root g square plus f square minus c यह जाएगा आपका radius तो यह था आपका कि आपको standard equation दे यह general equation दे आप एक दूसरे से convert कर सकते हैं तो याद क्या करने आपको सिर्फ equation of the circle यह वाली equation जो आपकी standard equation है standard equation सिर्फ याद करने से आप circle के mostly questions आपके complete हो सकते है इसके बाद एक और topic है वो है आपका diameter form of a circle diameter form of a circle मतलब क्या होता है कि अगर आपको circle के पहले कुछ आशा दे दिया जाए है कि कुछ यह है diameter of the circle है अगर आपको method of completing the square नहीं आता है तो यह जो मैंने बताया है उसको एक line में आप किंदी में ही भले ही लिख लीजे लेकिन लिख जरूर लीजे क्योंकि without using the method of completing the square आप नहीं कर पाएंगे इसको पिर आपको यहीं याद करना पड़ेगा कि center क्या होता है और radius क्या होता है अब इस वाले चीज़ को भी आप कर सकते हैं simply standard equation से standard equation से कैसे कर सकते हैं माल लेजे कि आप o diameter के endpoints दिये हुए है मतलब यह x1, y1 दिया हुआ है और x2, y2 दिया हुआ है अभी आपने हम लोगों ते देखा section formula मतलब 1 is to 1 में divide करेगा तो आप midpoint formula से o का coordinate निकाल सकते है midpoint o निकल गया मतलब center निकल गया अब o निकल गया तो o से a का distance निकाल लीजे या o से b का distance निकाल लीजे रेडियस निकल जाएगा वहाँ से भी equation आ जाएगी नहीं है तो आप ऐसा लिख सकती equation हो जाएगी x minus x1 into x minus x2 plus y minus y1 into y minus y2 equal to 0 इसको क्या बोलते है डायमीटर form of a circle school अगरे मैं might be possible बोल दे कि डायमीटर form of a circle से आप इसको solve करिए तब आपको ऐसा करना पड़ेगा किसी एक्जाम में जाते हैं तो आपको डायमीटर की कोडिनेट एंड पॉइंट निकालिए वह आपको सेंटर आ जाएगा मिट पॉइंट से किसी भी एंड का आप डिस्टन से का लिए रेडियस आ जाएगा उसके बाद आप अपनी standard equation को use कर सकते हैं तो यह था आपका diameter form of a circle यहां तक no down करिए फिर हम लोग देखते हैं पारबोला तो review of Cartesian system आप उसको कैसे represent करें पॉइंट अगर move कर रहा है तो वह किस equation पर move कर रहा है फिर हम लोगों ने deal किया straight line से फिर हम लोगों ने देखा circle circle के बाद अब हम लोग आते हैं पारबोला तर बेसिकली अगर आप class 11 में है minimum अगर आप पारबोला पढ़ रहें तो आप 11 में तो minimum होंगे बागी किसी भी एक्जाम के त्यारी कर रहे हो तो straight line से आपको aware करा दिया जाता है बट पारबोला क्या होता है पारबोला क्या है लोकस ओफ पॉइंट लोकस का मतलब कि वह पॉइंट एक पॉइंट की बूस इन प्लेट सब्सक्राइब सब्सक्राइब करण आपको याद करने के बिल्कुल बीज़रूरत नहीं है एक पॉइंट है उसका फिक्स पॉइंट से इसंस और एक कपरेटिकुलर लाइंग से इसंस उसी प्लेट में हमेशा एकूल होगा तो वह क्या रिप्रेजेंट करेगा पारढ़ एंपारष बात है अब इसमें कुछ पर्म हीुज होंगे दो ये सारे चीज़ें जो conic section में आती है circle, parabola, ellipse, hyperbola इन सबको जब हम लोग पढ़ेंगे तो सारे term सब में use होगा बट उस हर जगह पे उसका कुछ और मतलब निकलेगा तो वो हम लोग ज़से ज़से पढ़ते जाएंगे aware हो जाएंगे general अगर देखा जाएंगे तो एक होता है focus focus क्या होता है आपका जो हम लोग fixed point लेके चल रहे है fixed point वो होता है हमारा focus this fixed point जहां से हम एक moving point का distance measure कर रहे हैं उसके बाद क्या होता है directrix directrix क्या है directrix is the fixed line जिससे हम लोग point का distance measure कर रहे हैं parabola की case में उस point का distance fixed point से और उस point का distance line से equal होता है बट हर case में ऐसा कुछ नहीं होता है तो यह हो गया focus directrix फिर होती है axis axis क्या है आपकी line passing through focus line passing through focus and perpendicular to directrix उसको बोलते हैं हम focus sorry axis axis is a line जो कि आपका focus से पास करेगी और directrix के perpendicular होगी उसके बाद आता है center center vertex और एक और टर्म भी देखना है पहले vertex देख ले vertex is the point of intersection point of intersection of conic section that is कि यहाँ parabola या hyperbola या कुछ भी अभी अमनों सब कुछ general पढ़ रहे हैं हर चीज में focus होगा जो कि एक fix point होगा directrix होगी axis होगी center होगा vertex होगा so vertex is the point of intersection of that particular conic section and axis यह होगा आपका vertex फिर center क्या होता है आपका center is a point with point which bisects which bisects every chord of conic section मतलब parabola हो hyperbola हो या कुछ भी हो उस पे बनने वाले हर chord को जो bisect करता है उसको बोला जाता है center fine यहाँ तक यह सब सीज होगा center होगा vertex होगा axis होगा इसके बाद आता है lattice rectum लिखते जाएगा lattice rectum is what lattice rectum chord ही होता है but chord passing through focus chord passing through focus तो lattice rectum को कह सकते है कि अगर focus से पास कर रहे है तो lattice rectum is the largest chord इसके along with these terms एक सबसे important term होता है which is eccentricity eccentricity क्या होता है हर के लिए मतलब हर एक chronic section parabola हो circle हो ellipse हो hyperbola हो हर के लिए constant ratio होता है depending upon the value of eccentricity अगर आपने eccentricity calculate कर लिया है तो आप बता सकते हैं कि जो आपकी equation दी है वो parabola की है circle की है ellipse की है कि hyperbola की है अगर eccentricity zero है तो मेरा क्या रिप्रेजेंट कर रही है तो क्या रिप्रेजेंट कर रही है तो क्या रिप्रेजेंट कर रही है तो क्या रिप्रेजेंट कर रहा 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 है हाइपर बोला ठीक है यह सकते हैं कि कोई एक particular equation दी हुई है कोई एक locus of a point दिया हुआ है तो वो parabola है ellipse है की hyperbola है कि circle है तो इतना तो पहले note down करें फिर हम लोग पारबोला की equation को derive करते हैं इतने के बाद यह सारे terms अब हम लोगों ने यह सारे general terms सबका term का मतलब तो भई होगा बढ़ हो सकता है जैसे की focus है पारबोला का एक ही focus होगा ellipse जब पढ़ेंगे तो ellipse के पास दो focus होंगे दो directrix होगी तो वो सारे चीज़ें चेंज होगे बढ़ मतलब भई होता है अब हमने क्या देखा कि पारबोला क्या होता है आपका लोकस एक फोइंट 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 फिच्ट सब्सक्राइब को बोलते हैं फोकस फिक्स लाइं को होते हैं directrix है यह आपका कोई भी एक Kimberly और यह एक औरम बीटा सीचा को बीटा तो यह सीoot होगा दिस्टिंस फ्रॉम दिर्यक्तर इसका होगा अगर अग्र तरीक्रेश की इक्वेशन डिर्यक्तर टर्व नाइन ही सा मकने में plus by plus c is equals to 0. Parabola के case में क्या बोला गया? कि distance of this moving point is from that fixed point is equal to distance of that moving point from the fixed line. मतलब ps बराबर क्या होगा आपका? pm होगा? ps क्या होगा? under root x minus alpha का whole square plus y minus beta का whole square pm क्या होगा? distance of a point from a line. ax plus by plus c upon में under root a square plus b square. तो आप यार करने के ज़रूरत नहीं है. अब आप इसको क्या करेंगे? square करेंगे दोनों साइड, square करने के बाद आपको क्या करना होगा? कि x, y के terms को arrange करेंगे? तो एक x, y के terms में आपको general equation मिल जाएगी. एक general equation जब मिल जाएगी, तो यहाँ पर हमने ps को pm के बराबर किया है. अब जब यहाँ से आपको एक general equation मिल जाएगी, यह सिर्फ किसकी मिलेगी? parabola की मिलेगी. लेकिन generally होता क्या है, कि अगर आप एक formula लेके चलें, जहां से आपको derive परना हो, तो ps upon pm, यह हमेशे किसके बराबर होता है? eccentricity के बराबर होता है. In case of parabola, हमारी eccentricity 1 है, तो हम लोगों ने ps को pm के बराबर ले लिया है. ठीके? अब आते हैं में मुद्धे पर की parabola की equation होती क्या है? तो अगर एकदम layman धाशना में बात करें, तो x की power 2 होगी, तो y की power 1 होगी, या तो y की power 2 होगी, तो x की power 2. मतलब यहां पर linear power नहीं चलेगी, 1 की power 2 होगी. ठीके? कुल मिला के 1 की power कम? में की power जाधा होगी, तो general equation पे हम लोग जल्दी से switch करते हैं, और एक particular equation के लिए हम लोग देख लेंगे, कि क्या होता है parabola? ठीके? एक हम लोग देखेंगे, खर चार तरीके parabola होते हैं, अब देखे, पैराबोला का जो structure होता है, कुछ इस टाइप का होता है, मतलब इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, पैर में एक दिस नहीं करता है, एक ही होगा, अब बारी आती है कि पाराबोला की equation होता, अगर, पर एक्जामपल, पहली जब सबसे basic equation, y square is opposed to 4ax है, फिक है, इस रप्रेजेंट पाराबोला, क्योंकि देखे, straight line हो है नहीं, नहीं है, straight line, y because x की पार बन होनी चाहिए, straight line के लिए, और y की पार भी बन होनी चाहिए, नहीं है, circle भी नहीं है, यह जब x की par, y की power से एक कम है, तो वहाँ पर यह क्या रप्रेजेंट करेगा? पाराबोला रप्रेजेंट करेगा, अब हम क्या देखेंगे कि power of x जो है, वो power of y से कम है, तो जो पाराबूला का मुह होगा, वो किधर की तरफ पुला होगा? x access ती तरफ x positive है तो positive x access ती तरफ और देखी इसको origin को यह satisfy कर रहा है 0,0 को तो parabola कुछ ऐसा बनेगा ठीक है parabola आपका कुछ ऐसा बनेगा जहाँ पर यह क्या हो जाएगा अब देखी यही access हो गई यहाँ पर कुछ focus होगा focus क्या होगा इसका a,0 directrix कहीं यहाँ पर होगी directrix यह fixed point तो और एक moving point P जो था यह होगया focus और यह इसकी directrix से Pm distance ps upon pm क्या होगा eccentricity के बराबर and in case of parabola eccentricity आपकी 1 होती है तो आप ps को pm के जब बराबर करेंगे तो वहाँ से यह equation derive होके आएगी तो अब जाहिर सी बात है कि यहाँ पर बात आती है कि यह आपकी x, x- is what axis अभी देखें सिर्फ इस स्वाले के लिए आपनों बात करें y square is equals to 4ax हमने graph बना लिए हमने रेखा बीच से कौन सी लाइन पास करेंगी x आपकी and equation of x axis is y is equals to 0 तो इसकी axis क्या हो गई y is equals to 0 थेक y square is equals to 4ax है तो इसका जो कह सकते हैं कि focus है हो क्या है a,0 focus directrix क्या होगी x is equals to minus a directrix focus से पास करने वाला जो longest chord होगा वो क्या होगा आपका lattice rectum होगा यह आपका vertex हो गया 0,0 तो यह दो सबसे basic सा रप्रेज़ा मतलब आपका parabola हो गया जहां पर आपने निकाल लिया vertex 0,0 है focus निकाल लिया directrix निकाल लिया axis की equation निकाल लिया बारे आती है सिर्फ और सिप एक चीज़ और कि length of lattice rectum क्या होगा इस case में length of lattice rectum ll' से represent करते है length of lattice rectum is the chord passing through the focus length of lattice rectum is nothing but 4a in this case only मतलब अगर आपको equation दे दिया जाए y square is equals to 18x तो आप इसको क्या लिखेंगे 4 into 18 by 4 x तो यहां से यह क्या आजएगा जब आप compare करेंगे तो एक ही value आजएगी 9 by 2 नब 18 by 4 आजएगी एक ही value अब जब आपको एक ही value पता चल भी तो आप focus निकाल सकते हैं directrix निकाल सकते हैं length of lattice rectum निकाल सकते हैं बाकि symmetrical होगा ही होगा it might be possible कभी ऐसा आजाए कि कुछ ऐसा आगे मालने 16 x minus 2 कोई दिक्कत नहीं है आप x minus 2 को capital x लेके solve कर लीजिए उसके बाद जो भी जहां जहां भी आएगा value आएगा जैसे इसको हमने capital x ले लिया तो यह आगे आपका 4 times 4 a x तो अब यहां से अगर आप बोलेंगी कि directrix के question क्या आई तो directrix आएगा capital x is equals to minus 4 capital x के जगा पर बाद में आप x minus 2 लिख लिएजेगा तो small x आपका आजाएगा minus 2 यह काम बात का होता है तो यह हो गया पहले तरे का parabola अब हो सकता है कि parabola ऐसा हो हो सकता है parabola ऐसा हो हो सकता है parabola ऐसा हो तो अगर आप सारे terms से aware हो चुके कि what is focus what is directrix what is lattice rectum what is vortex what is axis तो आप चारों तरे की parabola के लिए अब मैं टेबल बना लेती हूं और वो टेबल को देखके आप सारी values कि हर तरे के parabola के लिए क्या focus होगा क्या directrix होगा फिर उसके बाद आपका parabola complete हो जाएगा तो पहले आप इतना no down करिए फिर हम लोग टेबल देखते हैं तो equation देखते के बाद इस table पर आते हैं सबसे पहला वाला हम लोगों ने देख चुका है y square is equals to 4a x y square is equals to 4a x में हमने लेखा कि graph ऐसे बनेगा कि power x की कम है तो x axis के लॉंग भूला होगा plus x है तो plus x के लॉंग भूला होगा यह बन गया हारा vertex का coordinate क्या हो गया? 0,0 focus क्या हो गया आपका? 1,0 equation of directrix क्या हो गई? x is equals to minus a equation of the axis क्या हो गया? y is equals to 0 length of lattice rectum क्या हो गया? 4 है इतना कुछ देखने के बाद एक जो बचा था आपका वो था focal distance of a point मतलब किसी एक particular point का जो कि आपका parabola पे लाए कर रहा है उसका focus से कितना distance होगा? तो वह होगा a plus x ठीक है? उसके बाद second है y square is supposed to minus हो रहे है मुह खुलेगा x axis के लौँगे बट minus x के लौँगे तो यहां पर भी vertex आपका same होगा focus आपका change हो जाएगा क्योंकि आप focus कहां लाए करेगा? minus a,0 पे तो direct x is equals to plus हो जाएगी axis y is equals to 0 ही रहेगी length of lattice rectum 4a ही रहेगा और यह आपका a minus x हो जाएगा focal distance of a point इसके बाद जो 3rd है आपका वो है क्या? x square is equals to 4ay मतलब मुह आपका कहदर पुलेगा y axis के लौँग that to plus y axis के लौँग vertex आपका रहेगा 0,0 focus आप कहां लाए करेगा? y axis पे that is 0,a पे यह क्या हो जाएगा? y is equals to minus a कहीं पर matrix जो होगी आप कहीं पीछे होगी na y is equals to minus a पे equation of the axis हो जाएगा x is equals to 0 length of lattice rectum will be 4a and this will be a plus y यह कैसा आपके? a plus y focal distance of a point similarly जब x square is equals to minus 4ay होगा तो जो parabola होगा उसका मुह खुलेगा तो आपका y axis के along but negative y axis के along मतलब कुछ ऐसा बनेगा कुछ ऐसा बनेगा तब भी vertex तो सेम ही रहेगा सेम क्या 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 रहेगा? vertex सेम रहेगा length of lattice rectum सेम रहेगा equation of axis सेम रहेगा बस इसमें क्या होता है? कि जो आपका focus एगर वो positive है directrix negative, directrix positive है तो focus negative यह हो जाएगा a minus 1 यह table आपके लिए बहुत important है क्योंकि जितने भी questions होंगे अगर आपके दिवांग में यह table रहता है तो questions को solve परना simple हो जाता है तो यह table आप फटा-फट से बना लिए उसके बाद हम लोग देखते हैं ellipse हम लोग ellipse जैसे कि हम लोगों ने देखा कि ellipse के लिए eccentricity क्या होती है less than 1 होती है less than 1 का मतलब यही हुआ कि एक fix point होगा moving point होगा हम लोग जो ps upon pm measure कर रहे थे था pm या pm जो भी था eccentricity था यहाँ पे eccentricity will be less than 1 ellipse के case में जो आपके terms use होंगे वो same use होंगे यहाँ पे दो focus दो directrix एक major axis minor axis यह सारी चीज़ होंगी तो हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि जो सबसे basic मंदर जो पहला है वो है x square plus y square upon b square equal to 1 यह है पहली equation of ellipse equation of ellipse equation of ellipse आपको दे दिया है x की value भी 2 है मतलब x ती पार भी 2 है y की पार भी 2 है यहाँ पे क्या होगा कि अगर a square b square के बराबर होगी है तब तो वो circle हो जाएगा circle with center at origin and radius equal to a but जब a b के बराबर नहीं है तो in that case this particular equation represents ellipse ellipse बनाने के लिए सबसे पहले देखेंगे क्या यह origin को satisfy कर रहा है नहीं कर रहा है symmetrical अगर हम लोग इसको देखेंगे कि अगर हम लोग y की जगह पे minus y रख दें तब भी equation सेम रहेगी और x की जगह पे minus x रख दें तब भी equation सेम रहेगी that means कि यह जो भी graph बनेगा वो x और y-axis दोनों के अबाउट symmetrical होगा इससे आप लोग यह कर सकते हैं कि यहां पे क्या आएगी symmetry आएगी फिर आप लोग देख लिए point of intersection अगर आप x की value 0 रखते हैं तो y आएगा plus minus b और y की value 0 रखते हैं तो x आएगा plus minus a मतलब अगर हम इसको trace करें तो यह x-axis को दो बार काटेगा और y-axis को भी दो बार कट करेगा अब अगर हम एक चीज consider करके चलें कि यह a जो है वो b से जादा है अगर a b से जादा है तो आपका जो graph बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा fine थोड़ा सा symmetrical मैंने उससे बना नहीं पर होता वो symmetrical ही है तो this represents ellipse अब जब हमने x की value 0 रखा तो क्या आएगा यह point आएगा 0,b और यह आएगा 0,-b that means कि जो भी चीज आपकी y-square के नीचे रिखिए वही y-axis पर आएगी और अगर यहां पर देखेंगे तो यह आएगा minus a,0 और यह आएगा आपका plus a,0 यहां आपका a,a और यह आपकाी b,b सまसh अब जो बड़ी वाली shear sais को बोलते हैं तो major axis आपकी क्या हो गई major axis हो गई आपकी aa- minor axis क्या हो गई b,b- leng of major axis कितणी होई Length of Major Axis Length of Major Axis हो गई आपके 2A Length of Minor Axis कितनी हो गई 2B ठीक है अब यहाँ पर जब इतना कुछ आपने देख लिया कि आपने आपको equation दी थी जब A, B के बराबर नहीं था हमने trace किया से मट्रे वगरा देखे इसके बाद अब क्या हुआ कि हमने देखा हमें देखना है इसका center क्या है इसका vertex क्या है focus क्या है मतलब everything अब अगर हम लोग यह देखें इसको अटा देते हैं Major Axis निकल गया Minor Axis क्या है पता चल गया Length of Major Axis क्या है सब कुछ बता चल गया Eccentricity LH के case में क्या होती है Less than 1 Eccentricity यहां पर होती है Under root 1 minus B square upon A square सबसे main जो role play करता है Conic section में वो Eccentricity की value भी करती है Because on the basis of Eccentricity की value हम लोग बता सकते हैं कि given equation represents what यह होगे Eccentricity अब इसके लिए जो main vertex जो हमें दिख रहा है पहले तो हम लोग वो लिख ले vertex आपका A,0 and minus A,0 यहीं तो ना हुआ दोनों end इसके vertex होगा अब यहां पर इसका center center क्या होगा इसका 0,0 यह होगा इसका center C यहां पर दो focus होगे एक S और एक S डाश तो यहां पर जो focus होगा वो होगा आपका A,0 and minus A,0 इसको आप एकदम याद कर लेजिए कि इस ellipse के case में जो focus होता है वो A,0 and minus A,0 होता है equation of major axis अगर बोला चाहतो major axis की question y is equals to 0 और minor axis की equation x is equals to 0 आप चाहिए तो इसको table form में भी लिख सकते हैं आईसे भी लिख सकते हैं फिर आती है directrix directrix क्या होगा जाहिर दी बात है क्या होता था directrix focus से opposite side होता करको यहां पर भी दो directrix होगी एक directrix यह होगी और एक directrix कुछ इधर लाए करेगी equation of directrix होगा x is equals to plus minus A upon E दो directrix, दो focus एक minor axis, एक major axis एक vortex, एक center और हम लोगों ने यह तो निकाली दिया है क्या करते हैं इसको eccentricity इसके बाद आता है length of lattice rectum length of lattice rectum यह होता है 2b square upon A यह भी आतकाली जीए यह भी काफ़ी important है अब देखें यहां पर दो term और आते हैं एक होता है ordinate और एक होता है double ordinate double ordinate अगर आप कोई भी एक p point लें यहां पर ellipse के उपर p point लें और t से एक perpendicular ड्रॉप करें axis पे p n तो p n को बोलेंगे ordinate अगर इसी perpendicular को हम extend कराएं तीछे की तरब ताकि यह ellipse को जाके फिर से intersect गरे at point p p dash तो p p dash is what double ordinate और अगर यही double ordinate आपका focus से पास करेगा तो it will be known as lattice rectum तो lattice rectum क्या होगे आपका double ordinate ही हुआ double ordinate passing through focus focus से पास करने वाला double ordinate is known as lattice rectum सबसे लंबा सबसे लंबा double ordinate is lattice rectum and length of lattice rectum is 2b square upon a अभी हम लोग वही वालप वो ellipse देख रहे हैं जहांपे a की value मतलब x-axis पर जो intercept है वो y-axis पर के intercept से जादा है उसके बार आता है focal distance of a point जगा ही नहीं बची focal distance of a point focal distance of a point यह होता है a plus minus e into x वहाँ पर क्या था a plus x a minus x ऐसे हो रहा था यहाँ पर symmetry चल रही है तो एक साथ होगा a plus minus e upon x यह तब है जब यह आपका a greater than b है यह चीज याद रखिएगा और यह पूरा no down कर लिजिए fine तो second type of ellipse जब होगा जब एक ही value b से कम होई that is intercept on the y-axis जो होगा वो intercept on x-axis से greater होगा मतलब कुछ आपका ellipse जो बनेगा वो ऐसे बनेगा अब चीजे सेम ही होगी यह coordinate क्या होगा 0,b यह coordinate होगा 0, minus b यह coordinate क्या होगा 0, minus a, 0 और यह coordinate होगा आपका a, 0 अब यहाँ पर भी अगर हम लोग देखें तो equation of major axes अब major axes कौन से होगे major axes विल बी b, b dash ठेक है और minor axes is a, a dash equation of major axes equation of minor axes length of major axes length of minor axes सारे चीज़ सेम चलेगी सेम आनलोगी में जो हम लोगों ने पिश्ली बार देखा है अब अग everything will lie on the major axes i.e. अगर हम लोग यह थारी चीज़ों को छोड़ते हैं तो यहाँ पर length of major axes विल बी बाट 2b and length of minor axes विल बी 2a major axes अब आपकी क्या हो गई? x equal to 0 और minor axes आपकी हो गई y equal to 0 length of major axes निकल गया, equation of major axes निकल गया and same for minor axes भी निकल गया तो जब major axes यह है तो जो आपका focus होगा it will lie on the major axes only तो यहाँ पर focus क्या हो जाएगा आपका? 0, plus minus b e directrix की equation क्या हो जाएगी? यही पर लाए करेगा कहीं directrix y is equals to plus minus b upon e eccentricity which is common ratio and for ellipse which is less than 1 यह हो जाएगा 1 minus under root 1 minus a square upon b square यह हो जाएगा eccentricity equation of major axes, equation of minor axes length of major axes, minor axes, focus, directrix eccentricity और बचा क्या एक और चीज़ आपका? length of lattice rectum length of lattice rectum हो जाएगा 2 a square upon b और focal distance of a point is b plus minus e y b plus minus e y focal distance of a point focal distance of point तो यह सारी कुछ अब क्या था कि ना? जो major axes हो गई वो y axes हो गई तो everything is in form of b यहाँ पे b यहाँ पे भी नीचे हो गया क्योंकि b की वालू बड़ी है, focus में भी आ गया तो यह हो गया आपका ellipse जहाँ पे eccentricity की value less than 1 होती है और जो extra terms introduced होते हैं वो होते हैं ओर्डिनेट डवल ओर्डिनेट फैर वहाँ पारबोला में हम लोग लोग लाटर स्रेक्टम देखी चुके थे eccentricity के formula introduced होता है क्योंकि यहाँ पे eccentricity आपकी 1 होती है अब किसी भी केस में निकालें अपार्ट रूम दाट ellipse is symmetrical about x-axis and y-axis 2 और उसके लावा तो बाकी focus हाँ अब ठीक है सबकुछ सिमेट्रिकल है तो दो focus दो directrix एक center इसके लिए भी center आपका क्या हो जाएगा 0,0 तो this was about ellipse इसके अलावा तो मुझे नहीं लगता है कि ellipse मौर कुछ होगा अच्छा हाँ एक vertex भी आप लोग देख लीजे कि vertex everything lies on major axis वहाँ पे जब major axis x आते उसी तो vertex was a,0 and minus a,0 तो यहाँ पे vertex क्या हो जाएगा 0,b and 0, minus b जितने लोग यह सोच रहे थे 0,b and 0, minus b तो उनको मतलब है कि सही से चीजने समझ में आ रही है जितने लोग नहीं सोच रहे थे ऐसा वो यह चीज समझ जाएं कि जो major axis होती जो बड़ी वाली axis होती है जिसको हम लोग major axis मान के चल रहे हैं सब कुछ उसके terms में ही आएगा cocus भी उसी पर लाए करेगा उसी access पर directrix भी लाए करेगी vertex भी वही होगा वही आपकी major है क्योंकि fine यह हो गया आपका ellipse इतना आप लोग note down कर लीजिए देखने के बाद अब hyperbola में वापस से हम सारे terms को reintroduce नहीं कराएंगे simply हम लोग देखेंगे कि इसके लिए सारी चीज ने क्या होती ही सबसे पहला चीज कि hyperbola आपका pairs में exist करता है and for hyperbola eccentricity is greater than 1 that is कि जो हम लोग लेके चल रहे थे ps upon pn is greater than 1 eccentricity is greater than 1 अब hyperbola आपका pair में exist कर रहा है hyperbola के standard equation x square upon a square same as that of ellipse बस वहाँ पे minus plus का अंतर होता है अब अगर हम लोग इसकी equation बनाएं इसका जो graph बनाएंगे वो कुछ ऐसा बनेगा hyperbola आपका कैसा exist करेगा? pair में exist करेगा hyperbola के लिए सारे terms वही होंगे center होगा, focus होगा, vertex होगा, everything अब यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो यह दोनो इसका center हो गया खैल तो हम लोग साथ साथ लिखते चलते हैं center of the hyperbola is 0,0 अब हम लोग आते हैं vertices पर vertices आपको देखते लग रहा होगा ना कि यह कूना है ही vertices क्या होगी vertices align on x axis मतलब अगर आप y को 0 करें तो x की value plus minus aiv यह coordinate क्या हो जाएगा minus a,0 और यह हो जाएगा आपका plus a,0 होगा vertices हो गए आपके plus minus a,0 इसके बाद आता है आपका focus अब focus भी दो focus होगा जाहिर सी बात है जैसे कि ellipse में चल रहा था कि दो focus था वैसे ही यहाँ पे होगा focus हमारा सेम ही होगा plus minus a,e upon sorry a,e,0 क्योंकि जो आपका vertex है जो आपका center everything center तो कहाँ सोड़िए जो आपका vertex है इस लाइंग on x axis तो focus भी आपका x axis पे लाए करेगा और x axis पे लाए करेगा तो x के नीचे वाला term ही आप लोग लेके चलेंगे यह हो गया आपका focus अब यहाँ पे दो तरह की axis होती है एक transverse axis होती है और एक आपकी conjugate axis होती है तो transverse axis की equation transverse axis equation of transverse axis transverse axis जो की vertex, center, focus इन सब को join करते विजा रही है वो होती है y is equal to 0 मतलब यहाँ पे transverse axis आपकी क्या है x axis है y is equal to 0 और जिसके about आपका जो hyperbola है वो ऐसे symmetrical है उसको बोलते हैं conjugate axis तो equation of conjugate axis will be x is equal to 0 अब बात आती है कि length of transverse axis and length of conjugate axis क्या होगी तो length of transverse axis will be equal to 2a अब यह तो 2a हो गया इतना conjugate axis की कोई particular length दिख नहीं रही है बट होती क्या है length of conjugate axis length of conjugate axis is 2b अब इतना देखने के बाद focus हो गया transfers axis हो गया conjugate axis हो गया इतना सबकी equation हो गई इसके बाद आता है आपका directrix equation of directrix क्या होगा जैसा कि ellipse में चल रहा था x axis पे ही लाए करेगा टेरिप्रिस इस plus x is equals to plus minus a upon e अच्छा eccentricity use तो कर रहा है बट eccentricity का formula क्या होता है under root 1 plus b square upon a square ellipse में minus होता है hyperbola के case में plus होता है तो हम लोगों ने center देख लिया vertices देख लिया focus देख लिया transfers axis conjugate axis everything length of lattice rectum miss हुआ जो ll' की length 2b square upon a याद कर लीजिएगा जरा सभी ellipse और hyperbola के case में length of lattice rectum में confusion मत रखिएगा एकदम अच्छे से इसको याद करिएगा क्योंकि lattice rectum काफी important topic माना जाता है उसके बाद है focal distance which is e x plus minus a e x plus minus a क्या है यह focal distance of a point मतलब hyperbola पे lie करने वाले किसी भी point का focus distances e x plus minus a तो यह हो गया आपका hyperbola अब hyperbola का second part second part में hyperbola के क्या होगा हम लोग कुछ नहीं करते हैं हम थोड़ा से change करते हैं थोड़ा से change करने में यहाँ पे क्या होगा अच्छा यह अब जो हम लोग पढ़ेंगे second part इसी में हम लोग change करते हैं इसको बोलेंगे अब यहाँ पे यह plus हो जाएगा यह minus हो जाएगा and this will be known as conjugate hyperbola कौन सा hyperbola conjugate hyperbola conjugate hyperbola की equation change हमने कर दिया है अब क्या है x negative है y positive है तो graph जो आपका बनेगा वो अब पलड़ जाएगा आपका graph कुछ graph ऐसा हो जाएगा ऐसा होने पे फर्क क्या पढ़ेगा center सेम रहेगा अब vertex आपका कहा लाए करेगा y-axis पर लाए करेगा तो अगर हम लोग vertex पो coordinate change करें तो it will be 0, plus minus b यह हो जाएगा आपका vertex क्योंकि हमने x की value 0 रखा तो y plus minus b के बराबर आया focus क्या हो जाएगा आपका 0, plus minus b e होगा अब आपकी जो भी transverse axis और conjugate axis थी वो आपस पे interchange हो जाएगी मतलब transverse axis will be x is equal to 0 conjugate axis will be y is equal to 0 इसके बाद जो directrix है वो क्या हो जाएगा y is equal to plus minus d upon e आप अलग से table बनाईएगा confusion किसी भी तरह कमत रखिएगा बस और यह भी change होगा length of transverse axis length of conjugate axis सब कुछ आपस में interchange हो जाता अगर आपको एक के लिए भी याद है तो conjugate hyperbola का सब कुछ आप फुछ से निकाल सकते हैं और eccentricity will be a square upon b square generally जो ellipse में हम लोग पहला वाला देखे थे जब a was greater than equal greater than b वो वाला और hyperbola में जो हम लोग पहला वाला देखे थे वही use होता है आप वो दोनों याद करिएगा बाकी दोनों चीज़े तो निकल आएंगी तो मुझे नहीं रखता कि इसमें और को चेंज करने की जरूरत है एक यह focal distance of a point e y plus minus b और lattice rectum will be 2a square upon b यह हो गया आपका complete conjugate hyperbola तो यह आपका complete होता है यहाँ पे 2d coordinate geometry अभी coordinate geometry पे हम लोग नहीं coordinate geometry हमारा खतम नहीं हुआ है coordinate geometry हमारा तब खतम होता है जब हम लोग 3d भी complete कर देते हैं पर अभी इस पर्टिकुलर वीडियो में हमने क्या खतम किया है 2d coordinate geometry straight line पहले partition system से introduce हुए उसके आपने देखा straight line क्या होती है circle क्या होता है parabola के different equations क्या होती है ellipse को कैसे trace करते हैं क्या कर terms use होते है most important term eccentricity के basis from कैसे बता सकते हैं कि कोई भी जो graph दिया है equation दिये वो क्या है circle parabola ellipse hyperbola उसके बार हमने देखा दो दरे के hyperbola so this was all about coordinate geometry without a break उमीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी enjoy your day